हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने डेटा स्ट्रक्चर को स्टडी किया था। डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है जिसमें आप अपने डेटा को ऑर्गेनाइज करते हैं। हमने पढ़ा था नीड्स ऑफ डेटा स्ट्रक्चर कि हमें कहाँ कहाँ उसकी ज़रूरत है, क्या है। एंड देन हमने किया था क्लासिफिकेशन, जिसके अंदर हमने स्टडी किया था it is of two types, the first one is linear and the other one is non linear. और लीनियर का जो है हमारे पास आज हमने एक पार्ट स्टडी करना है जो हमारे पास स्टैटिक में था, एरे। मैंने आपको कहा था array, link list, tree, graph, ये सब हमने स्टडी करने हैं एक एक करके। इनकी एल्गोरिदम्स हैं, ये खुद में ही एक बहुत बड़े टॉपिक्स हैं। तो आज हमने स्टार्ट करना है हमारे नए टॉपिक के साथ, एरे। हाँ जी, आपको जो है बिल्कुल ऐसे ही जैसे ये इमोजी है कंफ्यूजिंग सा, वैसे ही आप हैं इस वक्त एरे को लेके। हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। हमें लगता है आपको एरे की इस टाइम जीरो नॉलेज है और हम वहीं से ही स्टार्ट करेंगे। ओके, देन हम स्टार्ट करते हैं व्हाट इज एरे। देखो एरे क्या है बेटा, ये चीज हमने समझ ली है कि आपका हर एक चीज क्या करेगी, वो स्टोर करती है आपके डेटा को। इतना हमने समझ लिया था कि एरे भी क्या करेगा, आपके एलिमेंट्स को, आपके डेटा को क्या करता है, स्टोर करता है इन स्टैटिक मैनर। स्टैटिक का हमने पढ़ा था, स्टैटिक क्या होता है कि जो आपकी कलेक्शन होगी एलिमेंट्स की वो क्या होगी, एडजेसेंट जो है, मतलब आपकी जो नेक्स्ट एलिमेंट होगा वो प्रीवियस वन से क्या होगा, अटैच होगा। ये हमारी स्टैटिक होती थी। और इसमें हम जो है मेमोरी क्या कर देते थे, फिक्स्ड रहेगी आपकी मेमोरी, डायनेमिकली आप इसे चेंज नहीं कर सकते। स्टैटिक मीन्स फिक्स्ड। ये था हमारा एरे में, है ना। हाँ जी, देखो यहाँ से अब इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। An array data structure is a fundamental concept in in computer science that store a collection of element having same data types. देखो इसका क्या मतलब है, आपका एरे जो है वो सेम datatypes के ही क्या करेगा, एलिमेंट्स को स्टोर करेगा। इट मीन्स बेटे देखो क्या होगा, अगर आपके ये एलिमेंट्स जो हैं या तो ये इंटीजर ही होंगे, 2, 4, 10, 5, 15 इंटीजर datatype के होंगे, या फिर आप ऐसे स्टोर नहीं करा सकते, आपने यहाँ पे 2 करा दिया और आपने यहाँ पे करा दिया 4.5। जो 4.5 है ये एक फ्लोट वैल्यू हो गई है, ये आपका स्टोर नहीं करेगा। इसे एक जैसे बच्चे जाइए, जैसे हमारे पास क्या होता है, हमारे स्कूल्स में सेक्शन डिवाइड कर देते हैं कि एक जो होगा हमारा, जो बच्चे बहुत ही ज्यादा शार्प माइंडेड है, इंटेलिजेंट है, उनका एक सेक्शन कर देते हैं, जो थोड़े वीक है पढ़ाई में उनका एक सेक्शन कर देते हैं, है ना, कि जो वीक बच्चे हैं उन पे ज्यादा ध्यान दे सके। आपके एरे में भी वही होगा, एक इंटीजर, या फिर आप कह सकते हैं कि आपके पास दो रूम्स हैं, आपने क्या किया, एक में क्या किया सिर्फ गर्ल्स को रखा है और दूसरे में क्या रखा है सिर्फ बॉयज को। ऐसा नहीं है कि आप एक ही रूम में गर्ल्स को भी रख रहे हो और बॉयज को भी रख रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। ऐसा ही एरे में होगा, सिर्फ आपका सेम datatype का जो है एलिमेंट्स वही स्टोर होंगे, या तो सारे इंटीजर होंगे, फ्लोट्स होंगे या फिर कैरेक्टर होंगे बेटा, सिंपल।
आई होप ये चीज आपको समझ आई होगी। और नेक्स्ट है it store element in a contiguous blocks of memory. Contiguous blocks of memory का मतलब क्या है बेटे कि ब्लॉक्स में आपकी स्टोर करता है। ऐसे जैसे आपको ये एक एलिमेंट हो गया, नेक्स्ट वन क्या है, इससे अटैच है ना, बिल्कुल कॉन्टीजियस, एक कॉन्टिन्यूटी में इसकी फॉर्म होगी। फॉर एग्जाम्पल जीरो से अगर आपका इंडेक्स नंबर स्टार्ट है तो नेक्स्ट वन ही होगा, एक कॉन्टिन्यूटी में सीरीज होगी। ऐसा नहीं होगा जीरो देन टू आ रहा है, देन एट आ रहा है, देन ट्वेल्व आ रहा है, नो, ऐसा नहीं होगा। जीरो टू देन फोर, ऐसा भी नहीं, मतलब क्या होगा, कॉन्टिन्यूटी में होगी। हाँ हाँ जी, ऐसे हो सकता है कि फर्स्ट जीरो है, देन टू आ गया, देन फोर, देन सिक्स, मतलब एक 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 एलिमेंट का क्या आ रहा है, ब्रेक आ रहा है। इट मीन्स जो आपकी डेटा टाइप्स के अकॉर्डिंग होता है कि अगर इंटीजर दो कैरी कर रहे हैं आपकी तो उसके अकॉर्डिंग से मेमोरी एलोकेट होगी। बट ऐसा नहीं होगा कि जीरो के बाद सीधा टेन और फिर फाइव, ऐसे आपके नहीं होते इंडेक्सेस, ठीक है। It allows for efficient access to element using indices and is widely used in programming for organizing and manipulating data. देखो बच्चा, ये आपको ऑर्गेनाइज करता है आपके डेटा को, और आप क्या है इंडाइसेस, ये जीरो वन टू ये इसके इंडेक्स नंबर है, इनकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, इजीली अपने डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे क्लास में आपको एक पर्टिकुलर रोल नंबर है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपका जो भी रोल नंबर है वो आपको क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ऐसे यहाँ पे इंडाइसेस क्या है, एक पर्टिकुलर एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है बेटा। नेक्स्ट जाता है हमारे पास टाइप्स ऑफ एरे। देखो हमारे पास टाइप्स ऑफ एरे में क्या है। The first one is one dimension array. One dimension array का क्या होता है, देखो आप ये डायमेंशंस जो है हम मैथ्स में भी पढ़ते हैं, one D, two D, three D, four D, है ना। वन डी में क्या होगा, आपकी सिर्फ लेंथ कवर होती है। टू डी ऑब्जेक्ट्स की बात करते हैं तो लेंथ एंड ब्रेथ कवर होती है। थ्री डी में आपकी हाइट भी इंक्लूड हो जाती है, ऐसे ही होता है ना। सेम आपका इसमें होगा। वन डी एरे में क्या होगा, आपका जो भी डेटा स्टोर होगा वो सिर्फ एक रो में स्टोर होगा, इस तरह से सिंपल। आपके इंडेक्सेस नंबर होंगे जीरो वन टू और इसमें आपका डेटा सिंपली स्टोर होगा। देखो one D array as a row, row की फॉर्म में ये आपका डेटा को स्टोर करता है, where element are sorted one after another. ये चीज हम पढ़ चुके हैं कि एक के बाद एक, एक के बाद एक, इस तरह से आपके एलिमेंट्स होंगे। Second one is multi dimension array. देखो मल्टी डायमेंशन एरे क्या होता है कि जिसमें एक से ज्यादा डायमेंशन इंक्लूड्स हो। अब वो टू डायमेंशन भी हो सकता है, three D, four D, five D, up to so on, ठीक है, कहीं तक भी हो सकता है। यही चीज लिखी है। A multi-dimension array is an array with more than one dimension. We can use multi-dimension array to store complex data in form of tables. देखो बच्चा, अगर हम टू डी एरे की बात करें, टू डी एरे आपका कैसे होता है, इस तरह से मैट्रिक्स की फॉर्म में होता है। ये आपकी रो हो गई, सॉरी ये आपकी कॉलम हो गई, और ये इस तरह से आपकी रो, ऐसे स्टोर करता है वो डेटा को।
आपका जो 2D array होगा, उसकी मैं आपको बताऊँगी उसकी रिप्रेजेंटेशन कैसे होती है। मतलब मैट्रिक्स के फॉर्म में, जैसे आपके मैथ्स में मैट्रिक्स होती है ना, उस फॉर्म में क्या करता है आपका रो और कॉलम के फॉर्म में आपके डेटा को क्या करता है बेटा? स्टोर करता है। 3D array क्या होगा आपका? ऐसे ही 3D array कंटेन करता है थ्री डायमेंशंस में। ये आगे 4D भी होता है 5D भी हो गया, इतना आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपने डीपली 1D array को स्टडी करना है और थोड़ा सा हम 2D array को भी लेके चलेंगे, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ओके, हाँ जी, यहाँ पे देखो एरे पे आप क्या क्या ऑपरेशंस अप्लाई कर सकते हैं। देखो बच्चा, जिस तरह से आपने क्या ऑपरेशंस कैसे अप्लाई करते हैं, ऑपरेशंस क्या होते हैं, आप कोई भी चीज है, किसी भी चीज के ऊपर कोई ऑपरेशंस अप्लाई करते हैं, आपको एक नई आउटपुट क्या है जनरेट होके मिलती है, उसे ही हम ऑपरेशंस कहते हैं कि जिससे आपको कुछ नया निकल के मिलता है, है ना। तो आप क्या क्या ऑपरेशंस अप्लाई कर सकते हैं अपने एरे के ऊपर। Common operation perform on array includes, कुछ ऑपरेशंस देखो कौन कौन से हैं। The first one is traversal. Traversal का मतलब क्या होता है बच्चा? Visit each element of an array in a specific order. इसका ये मतलब है कि जिस तरह से मान लो ये आपका 1D array है, ठीक है, सिंपल, इसके अंदर आपके क्या है, यहाँ पे एलिमेंट स्टोर है। अब क्या होगा यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कोई भी एलिमेंट्स हैं, वन है, यहाँ थ्री है, इस तरह से कुछ भी एलिमेंट्स मतलब यहाँ पे यार स्टोर है, सिंपल, ठीक है। तो आपने क्या करना है, हर एक एलिमेंट को एक स्पेसिफिक ऑर्डर में आपने विजिट करना है, सिर्फ देखना है और आ जाना है। जैसे वो गेम्स होती है ना कि आपने क्या करना है, कबड्डी में होता है जैसे आपने क्या करना होता है, या तो आप क्या करते हैं ऐसे ही किसी को हाथ लगाएँगे फिर आ जाएँगे, या फिर आपने क्या करना है लाइन को टच करना है और सिंपल आ जाना है। यहाँ पे भी आपने वही चीज करनी है, देखना है और आ जाना है। इसके ऊपर कुछ मार काट जैसा कोई ऑपरेशन अप्लाई नहीं करना है, आपने वहाँ पे किसी को थप्पड़ नहीं मार के आने, कुछ नहीं करना, देखना है और आ जाना है, simple. The next one is insertion. Insertion क्या होता है बच्चा, आप कोई भी चीज ऐड कर रहे हैं, है ना, वही होता है हमारा इंसर्शन, इंसर्ट करते हैं आप। यही यहाँ पे adding new element to an array at a specific index, एक स्पेसिफिक इंडेक्स पे आप क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं एलिमेंट्स को। Deletion, removing an element from an array, किसी एक स्पेसिफिक इंडेक्स से एलिमेंट्स को डिलीट करना। एंड सर्चिंग की क्या होगा, फाइंडिंग इंडेक्स, आप क्या कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं कोई भी एक पर्टिकुलर इंडेक्स को अपने एरे में, सॉरी एलिमेंट को। हाँ जी, इनको जो है ये ऑपरेशंस ऐसे ही नहीं लगने हैं, इनकी पूरी पूरी एल्गोरिदम्स हैं, वो भी हम कवर करेंगे। ये जस्ट एक ओवरव्यू दिया है कि ये ये ऑपरेशंस हम परफॉर्म करते हैं। हाँ जी, अब देखो हमारे पास क्या होता है, ये क्वेश्चंस होते हैं बहुत बार। क्या होता है बच्चा कि कैलकुलेट करना दे देते हैं आपको कोई भी पर्टिकुलर एड्रेस, आपको क्या देंगे, अ, कोई भी एलिमेंट बोल दिया। फॉर एग्जांपल जैसे ये हमारा एक एरे है, यहाँ पे 90 है, मैंने बोला कि 90 के लिए आपने क्या करना है, मुझे बताओ कि 90 जो है किस लोकेशन पे प्रेजेंट है। जैसे यहाँ पे 5 इसका आंसर आना चाहिए, है ना, 5 ही आना चाहिए, बट हम देखेंगे अभी बच्चा इसमें क्या होता है कि इसमें क्या होता है बच्चा कि आपका जो पर्टिकुलर एलिमेंट है वो किस एड्रेस पे है, एड्रेस निकालना होता है। देखो इसके लिए हमारे पास अलग अलग फॉर्मूलाज होते हैं। अगर हम बात करते हैं आपने क्या करना है, कैलकुलेट करना है एड्रेस किसी भी एलिमेंट के लिए in 1D array, 1D array में तो आप कैसे करेंगे? देख बच्चा इसके लिए जो हमारा फॉर्मूला होता है वो होता है एड्रेस ऑफ ए आई, ठीक है। ये फॉर्मूला देखो, अभी मैं आपको इसको बताऊँगी, हम एग्जाम्पल के साथ समझेंगे, इतना टफ नहीं है। देखो बी प्लस डब्ल्यू ये स्टार रिप्रेजेंट करे मल्टीप्लीकेशन, यहाँ पे आई माइनस एल बी। अब ये चीजें होती क्या है, जो आपका ए है, ए यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है आपका एरे का नेम, कि आपका ए नाम का कोई एरे है। आई क्या है, subset of element whose address to be find. I आपका वो एलिमेंट होगा जिसका एड्रेस आपने निकालना है। जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें 90 आपका एलिमेंट है, आपने निकालना है कि इस पर्टिकुलर एरे में 90 किस लोकेशन पे प्रेजेंट है, इस तरह से। नेक्स्ट बी क्या होगा आपका बेस एड्रेस। बेस एड्रेस क्या होता है आपका कि आपका जो फर्स्ट एलिमेंट है वो कहाँ पे स्टोर है आपका, ये चीज होती है आपकी इसमें। जैसे यहाँ पे यह है आपका 200, यहाँ पे बेस एड्रेस, ठीक है। W storage size of one element store in array. W आपका रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपका जो स्टोरेज साइज है वो कितना है एक एरे का। फॉर एग्जांपल हमारी जो इंटीजर है उसका स्टोरेज साइज कितना होता है, 2 बिट्स। फ्लोट के लिए आपका 4 बिट्स होता है। देखो इंटीजर का कहीं कहीं 2 होता है, कहीं कहीं 4 भी होता है, ठीक है। एलबी रहेगी आपकी lower limit, lower bound of subscript. देखो लोअर बाउंड ऑफ सबस्क्रिप्ट मतलब क्या आपका लोअर बाउंड, ये, ये आपका जो फर्स्ट होता है ये होता है आपका बेटा लोअर बाउंड, और यहाँ पे ये लास्ट वाला होता है आपका अपर बाउंड। देखो फॉर एग्जाम्पल अब हम इस एग्जाम्पल के साथ करते हैं। जैसे यहाँ पे 90 के लिए आपने लोकेशन निकालनी है कि 90 आपका किस लोकेशन पे प्रेजेंट है। हाँ जी, हमने 90 के लिए एक लोकेशन निकालनी है कि 90 जो है वो आपका कहाँ पे प्रेजेंट है। तो देखो हमने क्या करना है सबसे पहले, हाँ जी अब देखो हमने निकालना है इसे। देखो आप, उसने कहा है कि आपने क्या है फिफ्थ एलिमेंट को निकालो, कि फिफ्थ एलिमेंट जो है वो आपका है यहाँ पे, वो किस मेमोरी लोकेशन पे प्रेजेंट है। अगर हम यहाँ पे बात करें आपकी एलबी, एलबी लोअर बाउंड की वैल्यू क्या रहेगी, जीरो। लोअर बाउंड बेटा वो होएगा जिस इंडेक्स से आपका स्टार्ट हो रहा है, कभी जीरो से स्टार्ट होता है आपको और बहुत बार आपका वन से स्टार्ट भी हो जाता है। तो एलबी आपकी क्या हो गई है यहाँ पे, जीरो। आई, आई क्या होगा आपने कि किस, अ, इंडेक्स नंबर पे आपने निकालना है। जैसे मैंने कहा कि मैंने ये 90 वाले निकालना है, देखो ये किस इंडेक्स नंबर पे प्रेजेंट है, फिफ्थ वाले पे है ना, फिफ्थ पे है, तो आई की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी आपकी 5। डब्ल्यू बेटा आपकी डेटा टाइप का साइज कितना है, यहाँ पे अगर आप देखें तो वैसे हमारा 2 होता है, बट यहाँ पे मेमोरी के अकॉर्डिंग 4 का डिफरेंस दिया है। इट मीन्स यहाँ पे इंटीजर का साइज इन्होंने 4 लिया है, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी 4 डब्ल्यू की, ठीक है। देन उसने कहा है बेस, बेस एड्रेस देखो आपका क्या है, बेस एड्रेस है आपका 200, यहाँ पे लिखना है आपने 200।
डबल ज़ीरो हाँ जी। और A of I it means A of fifth fifth उस पे जो भी है आपका, ठीक है? अब देखो हमने क्या करना है। अब आपने इस चीज़ को क्या करना है? सॉल्व करना है। देखो सबसे पहले आपने क्या किया? फाइव माइनस ज़ीरो फाइव में से आपकी ज़ीरो गई, आपको क्या मिलता है? फाइव ही मिलेगा। तो फाइव की मल्टीप्लाई अब आपने किसके साथ करनी है? फोर के साथ। फाइव फोर से क्या होता है बेटा आपका? ट्वेंटी। फाइव फोर से आपका आ जाता है यहाँ पे ट्वेंटी। ट्वेंटी और प्लस आपने क्या कर देना है उसमें? टू हंड्रेड। जब आप इसमें टू हंड्रेड को प्लस करोगे तो आपको क्या मिल रहा है यहाँ पे? आपको मिल रहा है 220। और अगर आप देखो यहाँ पे फिफ्थ पे आपकी लोकेशन भी क्या है? 220 ही है, तो आपको एग्जैक्ट मिल गई ना लोकेशन। तो ये आपका फॉर्मूला होता है बेटा। देखो डेटा टाइप का W आपका रिप्रेजेंट कर रहा है, साइज़ क्या होगा जो भी आपकी डेटा टाइप्स है। लोअर बाउंड आपकी होती है ये जिससे आपका स्टार्ट हो रहा है जीरो से। अपर बाउंड होती है बेटा आपकी ये कि आपका इंडेक्स जो है कहाँ तक चल रहा है, ये अपर बाउंड होएगी आपकी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? आई आई होगा आपका ये बेस एड्रेस और आई होगा आपका subset of element whose address to be find. आपने जिसका भी एड्रेस फाइंड करना है उसके लिए फिफ्थ लोकेशन के लिए, सॉरी फिफ्थ वाले नंबर के लिए आपने फिफ्थ एलिमेंट के लिए फाइंड करना था तो हमने ये कर लिया। फिफ्थ नहीं सॉरी, वैसे ये सिक्स्थ एलिमेंट है, इसका इंडेक्स नंबर फाइव है, बट ये एलिमेंट सिक्स्थ है, है ना। हाँ जी, नेक्स्ट जाते हैं calculate address of any element in 2D array. आपको 2D array के अंदर क्या है कैलकुलेट करना है एड्रेस, आप तब किस तरह से करते हैं। देखो बेटा, देखो 2D array में जो है हमारे पास क्या मैट्रिक्स के फॉर्म में होता है। जैसे यहाँ पे ये देखो, ये रोज है आपके पास, ये ये आपकी क्या है rows, and this one is your, इस तरह से जो है ये है आपकी कॉलम्स। देखो ये मैट्रिक्स की फॉर्म में है, मैट्रिक्स के फॉर्म में आपने जीरो से स्टार्ट किया है, जीरो वन टू, यहाँ पे भी जीरो वन टू, और ये आपने जैसे लिखा है ना ए और सब ब्रैकेट्स के अंदर, ये सबस्क्रिप्ट्स होती हैं आपकी, आपने ऐसे ब्रैकेट्स के अंदर लिखा है ना जीरो जीरो, कहीं पे आपने लिखा है जीरो वन, कहीं पे आपने कुछ और लिखा है, ये क्या चीजें होती है। देखो ये ए जीरो जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है कि ए आपका एरे का नेम है, zero it means zero th row पे, एंड जो नेक्स्ट वाली सबस्क्रिप्ट में आपका गिवन होगा वो होगा आपका कॉलम के लिए। Zero zero it means zero row और जीरो कॉलम नंबर पे आपका जो है एलिमेंट है इस वक्त। ये देखो जीरो रो और जीरो ही कॉलम्स। नेक्स्ट क्या है, वन आपकी रो रहेगी और यहाँ से अगर हम देखें तो जीरो आपका कॉलम, यही लिखा है ना वन जीरो, पहले रो आएगी बच्चे एंड then column. इसके लिए देख लेते हैं, इसमें हम दो तरह से निकालते हैं, एक होगा हमारा रो ऑर्डर के बेस पे और एक होगा हमारा कॉलम मेजर के बेस पे। देखो रो मेजर और कॉलम मेजर हम कैसे निकालते हैं। एड्रेस होगा आपका, ये रो के लिए आपका जो है अलग फॉर्मूला है और कॉलम के लिए आपका अलग है। रो के लिए देखो बच्चे यहाँ पे एक फॉर्मूला दिया आपको, आई जे, आई आपका रिप्रेजेंट करता है रो को, जे करता है कॉलम को, कि किस इंडेक्स पे आपकी जे आई है रो में और जे आपका कॉलम में, ठीक है।
ये फॉर्मूला है B plus W I minus L R into N और J minus L C N plus J minus L C और ये होगा आपका कॉलम के लिए, ठीक है बच्चा? यहाँ पे देखो चीज़ों को समझो क्या क्या होती है। आई आपका कर रहा है row subset of an element whose address to be find next J आपका रिप्रेजेंट करता है कॉलम सबसेट के लिए। बी होगा आपका बेस एड्रेस डब्ल्यू आपका वही जो हमने पहले किया था कि स्टोरेज क्या है, आपके डेटा टाइप्स की कितनी स्टोरेज लेता है। एल आर जो है लोअर लिमिट फॉर रो के लिए एल सी कॉलम की जो लोअर लिमिट है N number of column given in matrix और एम क्या है नंबर ऑफ़ रोज कितनी नंबर ऑफ़ रोज आपकी मैट्रिक्स में है। ठीक है, इस तरह से होगा। अब इसके लिए भी हम एक एग्जांपल कर लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल बच्चा देखो यहाँ पे क्या करना है हमने। जैसे आपने निकालना है कि सेकंड रो और सेकंड कॉलम इट मींस यहाँ पे आपका जो है ये एलिमेंट प्रेजेंट है, ये किस लोकेशन पे प्रेजेंट है आपकी मेमोरी के अंदर। देखो बच्चा टू टू है यहाँ पे, देखो आपका आई भी क्या हो जाएगा टू एंड then जे भी क्या हो जाएगा आपका टू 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 के लिए आपने निकालना है। बी क्या होगा आपका बेस एड्रेस देखो बेस एड्रेस जो है आपका क्वेश्चन में गिवन होता है कि बी आपका बेस एड्रेस ये है। डब्ल्यू क्या होगा आपको साइज़ के लिए। अगर हमारा इसमें इंटीजर डेटा टाइप का है तो हम यहाँ पे दो लेंगे। अगर उसने स्पेसिफिक किया कि चार लेना है तो हम चार ले लेंगे, ठीक है? देन मल्टीप्लाई का साइन देन आ जाता है आपके पास आई आई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि सबसेट आई हमारा यहाँ पे टू ही है टू के लिए निकाल रहे हैं हम किस सबसेट पे है है ना? तो two then minus L R L R क्या रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा? लोअर लिमिट फॉर रो देखो रो के लिए जो है आपकी लोअर लिमिट वो कहाँ से स्टार्ट हो रही है? ज़ीरो से स्टार्ट हो रही है तो ये आपका क्या हो जाएगा? ज़ीरो मल्टीप्लाई एन एन है बेटा नंबर ऑफ़ कॉलम्स कितनी नंबर ऑफ़ कॉलम्स है आपके पास? One two three three columns है, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। प्लस जे जे आपका रिप्रेजेंट करता है कॉलम सबसेट यहाँ पे भी हम टू के लिए निकाल रहे हैं, देखो तो जे भी क्या जाएगा आपका? टू ही आ जाएगा, ठीक है? Then minus L C lower limit for column column की जो लोअर लिमिट है वो भी आपकी क्या है? ज़ीरो यहाँ पे ज़ीरो रखेंगे देन आपका आंसर आ जाता है इस तरह से। सेम फॉर इसके लिए। अभी क्या करते हैं हम? इसमें मतलब ये क्या होगा, आपको चीज़ें गिवन ही होंगी, ये क्वेश्चन ज़्यादा आते नहीं है बट फिर भी क्या होगा बेस एड्रेस साइज़ वगैरह, ये सब चीज़ें आपको गिवन होती है। देन आप इन फॉर्मूला से, से निकाल सकते हैं। समझ नहीं आया पर सुन के अच्छा लगा। मुझे लगता है कि आप सभी यही सोच रहे होंगे समझ नहीं आया पर सुन के अच्छा लगा, पर ये वसूली भाई के लिए चल सकते हैं, समझ नहीं आया सुन के अच्छा लगा, आपके लिए ये नहीं चलेगा। आपको समझ भी आना चाहिए प्लस सुन के अच्छा भी लगना चाहिए, चाहे सुन के अच्छा लगे चाहे ना लगे, बट समझ ज़रूर आना चाहिए बच्चा। हाँ, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो यहाँ पे कवर हो जाता है। हमने देखो क्या क्या किया है, हमारा एरे का हमने करा है स्टार्ट, एरे के बारे में हमने पढ़ लिया, उसकी मेमोरी के अंदर रिप्रेजेंट हम किस तरह से कर रहे हैं ये चीज़ भी हमें पता चल गया कैसे होता है। इंडेक्स नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होता है या फिर वन से स्टार्ट होता है, ये किसी किसी केसेस में होता है, वन से भी स्टार्ट होता है, ठीक है।
देन उसके बाद हमने one dimension two dimension types of array cover किया और फिर हमने देखा कि आपका जो वन डायमेंशन के लिए अगर आपने किसी भी पर्टिकुलर एलिमेंट के लिए लोकेशन निकालनी है तो आप किस तरह से निकालते हैं सेम फॉर टू के लिए। आई होप आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ नहीं आया तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। And like share and subscribe our channel and keep learning and keep growing guys. Thank you very much.